तो आज का जो टॉपिक है वो है एलएफटी, यानी कि LFT test के बारे में मैं एक एक पैरामीटर के बारे में पूरा फुल डिटेल आपको बताने वाला हूँ। साथ ही ये भी बताऊंगा मैं आपको इस वीडियो में कि अगर पैरामीटर्स बढ़ते हैं तो किस वजह से बढ़ते हैं और कैसे हमको पता चलेगा कि एक्चुअली में जो प्रॉब्लम है वो लीवर की वजह से ही होता है, यानी कि पूरी डिटेल बताने वाला हूँ। तो चैनल पर जो लोग पहली बार आए हैं चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ऑन कर देना। तो आज हम बात करते हैं एलएफटी के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है जो एलएफटी के पैरामीटर्स होते हैं वो होते हैं कि टोटल बिलिरुबिन, टोटल बिलिरुबिन होता है डायरेक्ट बिलिरुबिन और इनडायरेक्ट। तो जो डायरेक्ट बिलिरुबिन होता है वो कंजुगेटेड होता है और जो इनडायरेक्ट बिलिरुबिन होता है वो अनकंजुगेटेड होता है। उसके बाद से आता है एस जी ओ टी और एस जी पी टी, फिर आता है अल्कलाइन फास्फेट, फिर आता है प्रोटीन और उसके बाद ग्लोबुलिन और एल्बुमिन। ठीक, तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे अल्कलाइन फास्फेट से, यानी कि अल्कलाइन फास्फेट होता क्या है। तो जैसा कि मान लो अगर आप किसी पेशेंट का LFT perform कर रहे हो और उसमें जो अल्कलाइन फास्फेट का जो रेंज होता है वह अगर अपने नॉर्मल रेंज से अगर हाई हो जाए तो ये पता चलता है कि पेशेंट को लीवर में कोई ना कोई प्रॉब्लम है। लेकिन जो अल्कलाइन फास्फेट होता है वो लीवर के अलावा किडनी, प्लेसेंटा और बोन से भी निकलता है, यानी कि किडनी, प्लेसेंटा और बोन में भी जो अल्कलाइन फास्फेट रहता है वो बनता है। तो अब कंडीशन ये आती है कि हम कैसे पता चले करें कि जो ये अल्कलाइन फास्फेट है वह लीवर में ही बनता है। तो ये पता करने के लिए हमें एलएफटी के जो बाकी सारे पैरामीटर्स होते हैं वो हमको जानना जरूरी होता है, तब जाके ये आइडेंटिफाई होता है। बात करेंगे टोटल बिलिरुबिन के बारे में। तो दोस्तों जो टोटल बिलिरुबिन का नॉर्मल रेंजेस होता है वो होता है 0.2 से 1.3 mg पर डेसीलीटर तक, लेकिन कुछ कुछ लैब में अलग अलग रेंजेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दूं जो बिलिरुबिन होता है वो हमारे लीवर में बनता है और लीवर से होते हुए वो इंटेस्टाइन तक जाता है और इंटेस्टाइन में जाने के बाद से वो स्टूल और यूरिन को येलो कलर प्रोवाइड करता है, यानी कि येलो कलर स्टूल और यूरिन का बिलीरुबिन की वजह से होता है। लेकिन अगर किसी कारणवश जो ये बिलीरुबिन होता है अगर हमारे शरीर से अगर बाहर नहीं निकलता, यानी कि यूरिन और स्टूल के द्वारा अगर बाहर नहीं होता, तो हमारे शरीर में क्या होता है कि इसकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है, यानी कि बिलीरुबिन शरीर में हाई हो जाता है, जिसकी वजह से पेशेंट को जॉन्डिस या पीलिया हो जाता है। जो कि आमतौर पर अगर आप एक पीलिया पेशेंट को अगर आप देखोगे तो उसके जो आंखों के पास जो सफ़ेद कलर का होता है वहाँ पे पीला पीला आपको देखने को नजर आता है, यानी कि पेशेंट को इस तरह से जॉन्डिस हो जाता है। करेंगे एस जी ओ टी के बारे में। दोस्तों जो एस जी ओ टी का जो नॉर्मल रेंजेस होता है वो 5 से लेकर 40 यूनिट पर लीटर तक होता है, लेकिन अगर यह रेंज अपने नॉर्मल रेंज से अगर हाई हो जाता है तो हमें ये पता चलता है कि पेशेंट को लीवर डिसीज हुआ है। लेकिन जो एस जी ओ टी enzyme होता है वो लीवर के अलावा किडनी, ब्रेन और हार्ट से भी निकलता है। तो अब कंडीशन ये आती है कि ये कैसे पता करें हम कि जो ये एस जी ओ टी enzyme है वो लीवर से ही निकल रहा है। तो इसको जानने के लिए हमको S G P T test करने की ज़रूरत पड़ती है। बात करेंगे एस जी पी टी के बारे में। दोस्तों जो एस जी पी टी का नॉर्मल रेंजेस होता है वो 7 से लेके 56 यूनिट पर लीटर तक, लेकिन अलग अलग लैब में आपको ये भी रेंज अलग अलग देखने को मिल जाएगा।
अब कंडीशन ये आती है कि अगर यहाँ पे एसजीपीटी का जो रेंज है अगर अपने नॉर्मल रेंज से अगर हाई हो जाता है, पेशेंट को अल्कोहलिक इंड्यूस्ड लीवर डिसीज हो सकता है। अब ये होता है कि जो एसजीपीटी के लेवल हाई होने का और भी कारण होता है, जैसे कि पेशेंट को अगर मलेरिया हुआ हो, डेंगू हुआ हो या पीलिया हुआ हो, यानी कि बिलिरुबिन हाई है तो पीलिया या जॉन्डिस हुआ हो, या उसके अलावा अगर पेशेंट को सेवन से एट डेज अगर कोई अलग इन्फेक्शन हुआ हो और सात से आठ दिन हो गया है, तो उस कंडीशन में जो एसजीपीटी है उसका रेंज हाई हो जाता है। अब यह पता करने के लिए क्या पेशेंट को अल्कोहलिक रेड्यूस लीवर डिसीज है या कुछ और है, ये जानने के लिए हमको जीजीटी टेस्ट करना पड़ता है। यह वही रेंज है दोस्तों कि अगर जीजीटी का रेंज अपने नॉर्मल रेंज से अगर हाई हो जाता है तो 99% तक ये कंफर्म हो जाता है कि पेशेंट
अल्कोहलिक इंड्यूस्ड लीवर डिसीज होने का ज़्यादा चांसेस रहता है।
और उसके बाद से अगर ये हो, अगर ये हाई आता है तो फिर पेशेंट को जो अल्कोहल ले रहा होगा वो अल्कोहल को अगर बंद करना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा, यानी कि यहाँ से कंफर्म हो जाता है। उसके बाद बात करते हैं हम टोटल प्रोटीन के बारे में। टोटल प्रोटीन के बारे में तो जो दोस्तों जो टोटल प्रोटीन का नॉर्मल रेंजेस होता है वो 5.2 से लेके 8.2 ग्राम पर डेसीलीटर तक होता है। लेकिन और जो प्रोटीन होता है वो हमारे लीवर में बनता है और लीवर से बनने के बाद से वो ब्लड में मिक्स होता है। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसे आते हैं जहाँ पर अगर पेशेंट को अगर किडनी का प्रॉब्लम हुआ है तो उस कंडीशन में यूरिन के थ्रू प्रोटीन बाहर निकलता है, जिससे अगर आप, आप सीरम प्रोटीन अगर करोगे तो वहाँ पे सीरम प्रोटीन का जो रेंज होगा वो आपको कम देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर पेशेंट को अगर लीवर डिसीज हुआ है, लीवर डिसीज यानी कि जॉन्डिस होकर अगर हुआ है तो उस कंडीशन में प्रोटीन का जो रेंज होता है वो कम हो जाता है। उसके बाद अगर कहीं पर आपको कटा हुआ है या घाव हुआ है और वहाँ पर उसको बार बार आप ड्रेसिंग कराते हो तो उस कंडीशन में भी जो प्रोटीन का जो रेंज होगा वो लो आएगा, क्योंकि जब आप घाव देखते हो, घाव के ऊपर जो चिपचिपा सा एक पदार्थ होता है वो प्रोटीन होता है। तो घाव अगर हुआ है और ड्रेसिंग रेडी चा, रेगुलर चालू है और आप डाइट हेल्दी डाइट नहीं ले रहे हो तो उस कंडीशन में प्रोटीन का जो रेंज होता है वो कम हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको नॉलेजेबल लगा होगा, तो वीडियो को लाइक कर देना और उसको शेयर जरूर करना।